नमस्कार स्वागाच आपका आप देख रहे हैं हमवतन टेवी और हम आपके लेकर आए हैं बॉलिवुड गप्षप दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं बॉलिवुड हीरो प्रभास के बारे में आपको बता दे कि साल 2015 में प्रभास की बाहुबली फिल्म को 2500 स्किम को रिलीज किया गया 4700 करोड के बजट में तयार इस फिल्म द कुल कमाई 500 करोड से अधिक की बाहुबली रिलीज के बाद सही प्रभास नाम की चमक से सिनेमा में स्थापित हो गई प्रभास को बैक टू बैक कई फिल्मों के प्रस्ताव दिये गए प्रभास का नाम का वजन इतना अधिक हो गया कि उनके फैंस प्रभास की फिल्म के लिए लंबा इंतिजार भी करने को तयार है आपको बताते चले कि प्रभास आने वाले दिरों में चार ऐसी फिल्में लेकर आ रहे हैं जो कमाई और बजट के लिहासे बाहुबली को कड़ी टकर देनी के लिए पूरी तरह से तयार है जिसमें आदी पुरुष और राधे शाम शामिल है प्रभास का श्टारडम दर्शकों पर इसकदर चाया हुआ है कि लोग अपने इस हीरो को स्क्रीन पर केवल फाइड करते वे साधारन तरीके से नहीं देखना चाते आईए हम बात करते हैं प्रभास की फिल्मों के बारे में जिसमें पहला नाम आता है सालार सालार में प्रभास का वो अंडाज देखने को मिलेगा जो कि फैंस को पूरी तरह से चौका देगा प्रभास इसमें डार्क शेड में नजर आएंगे इसका निर्देशन प्रशान नील कर रहे हैं सालार के साथ प्रभास इस फिल्म एक वॉयलेंड मैन की भूमिका में दिखाए देंगे प्रभास की इस एक्शन फिल्म का बजट बताय जा रहा है कि इस फिल्म का बजट साठे 300 क्रोड का है प्रभास के फिल्मों के सूची में अगला नाम है राधिश्याम का राधिश्याम में प्रभास का रॉमांटिक लुक पहले से दिल में बस चुका है ये एक पिरिड रॉमांस की कहानी है इसमें प्रभास के साथ पूजा हेग्रे दिखाए देगी इस फिल्म को भी 200 से 300 क्रोड की लागस से बनाने की खबर सामने आई है प्रभास के अगली फिल्म का नाम है आदी पूरुष ये नाम तो इन दोनों खबरों में चाया हुआ है बगवान श्रीराम की इस कहानी को दिखाने के लिए निर्देशक राउत ने काफी पैसा खर्च करने की प्लानिकी है इसका बज़र चार सो क्रोड के करीब बताये जा रहा है विज्वल इस फिल्म की सबसे बड़ी खुबी होने वाली है रामायन पर बेश्ट इस फिल्म में प्रभास को भगवान राम बनाया गया है किर्ती सेनन सीता और सैफली खान रावन की भूमिका में है एक्शन विज्वल और भारी भरकम डायलोग के साथ प्रभास की बाहुवली छवी यहां भी देखने को मिल सकते है प्रभास के फिल्मों के सूची में अगला नाम है प्रभास 21 इस नाम से भी प्रभास की आगामे फिल्म की चर्चा है जो की एक दिल्चस्प कहानी के साथ आ रही है प्रभास के साथ इस फिल्म में दीपी का पादुकोर नजर आ सकती है बताए जा रहे कि करीब 2500 क्रोड के बजट के साथ ये फिल्म बनाई जाएगी फिल्म शूटिंग अभी शुरू नहीं हुई है जाने के लिए देखते रहे हमवतन टीवी और अब ही तक आपने हमवतन टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कीजिए